आज बनाएंगे प्लास्टिक की बोतल से पांच तरह के सुंदर से प्लांटर। तो मैंने ये कैंपे के कैन ले लिए हैं, शैम्पू की बोतल ले ली है, थिनर की बोतल ले ली है और एक डिटर्जेंट बोतल की जो मैंने पहले प्लांटर बनाया था उसका जो वेस्ट बचा था वो ले लिया है। सबके स्टिकर उतार लिए हैं। स्टिकर उतारने के बाद इनमें अच्छी तरह से वॉश कर लें इनको और इसमें ड्रेनेज होल बना लें। जहाँ जहाँ पर होल करने की ज़रूरत है वहाँ वहाँ हम इसमें होल कर लेंगे। तो सबसे पहले मार्कर की हेल्प से हम ड्रा कर लेंगे जहाँ जहाँ पर हमने इसको कट करना है। तो कट करके तो फिर ऊपर इसके फीचर्स बनाएंगे जो जो हमने इसमें ड्राइंग करनी है। तो मैंने एक ऑटो प्लांटर बना रही हूँ, एक पेंगुइन प्लांटर बना रही हूँ और जो जो प्लांटर बना रही हूँ मैं नए डिजाइन के बना रही हूँ। देखिए ड्रेनेज होल बन गए हैं। तो ये जो कैन है इनको मैंने शार्प चाकू की हेल्प से कट कर लिया है। ये बहुत ही पतले होते हैं, बहुत ही आराम से कट हो जाते हैं। तो अब हम करेंगे स्टार्टिंग। तो मैंने फ्रेंड्स सभी प्लांटर्स के ऊपर सबसे पहले स्प्रे कलर कर लिया है, जो वाइट और ऑरेंज मेरे पास पड़ा था। तो स्प्रे कलर करने के बाद जो अक्रैलिक कलर है ये ग्रीन वाला, ये मैं कर रही हूँ। देखिए ये ऑटो प्लांटर बना रही हूँ मैं। इसमें जो है मैंने पहले ही मार्कर से जहाँ जहाँ मैंने बनाना है वहाँ वहाँ मैंने ड्रा कर लिया है। आप अपनी सहूलियत के अनुसार पहले ही ड्रा कर लें तो ये प्लांटर आपके बहुत ही सुंदर से बनेंगे। तो नीचे का जो पार्ट है ऑरेंज जो स्प्रे कलर है वो बहुत ज़्यादा हर जगह स्प्रे हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर करना था तो ऑरेंज के ऊपर ही मैं ग्रीन कलर कर रही हूँ। तो आप जब भी करें इसके तीन कोट आपने करने हैं। बोतल को अच्छी तरह से सुखा कर फिर उसके ऊपर पेंट करें। अगर गीली बोतल के ऊपर करोगे तो फिर पेंट आपका रुकेगा नहीं। और फ्रेंड्स एक्रेलिक कलर में अगर आप मीडियम मिलाकर पेंट करोगे तो ये पेंट आपका रबड़ की तरह बन जाएगा। फिर आपका पेंट पानी में या धूप में निकलेगा नहीं, उतरेगा नहीं। तो ये ब्लैक ब्लैक पट्टी जो है ऑटो के ऊपर मैं बना रही हूँ। ग्रीन कलर मैंने पहले ही कर लिया है। तो देखिए जो ये मैंने ऑरेंज कलर किया है ना, ये मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, तो बाद में मैं इसको वाइट कलर कर दूँगी, क्योंकि ये जो है ऑटो का अंदर का हिस्सा दिखाई देता है। इसका अंदर का हिस्सा हमें दिखाई दे, यूं ओरिजिनल सा दिखाई दे, इसके लिए आप अपनी सहूलियत के अनुसार कोई भी कलर आप मैच करके कर सकते हो।
देखिए वाइट कलर जो है अच्छी तरह से कर लिया है। फ्रंट का जो शीशा ऑटो का होता है उसके ऊपर भी वाइट कलर कर दें ताकि ये ओरिजिनल शीशा दिखाई दे। तो अब हम इसका जो टॉप का हिस्सा है यहाँ पर येलो कलर करेंगे। मैंने ग्रीन कलर पहले जो किया है इसके ऊपर येलो कलर इसलिए किया है ताकि ये जो कलर है पैरेट कलर का दिखाई दे। मैंने इस तरह की मैचिंग की है। आप चाहे तो स्टार्टिंग में ही यहाँ पर येलो कलर कर सकते हैं। तो देखिए ऊपर का पूरा हिस्सा जो है फ्रंट से लेके पीछे तक मैं ये येलो कर दूँगी। आप अपनी सहूलियत के अनुसार, अपनी चॉइस के अनुसार कोई भी कलर पसंद के कर सकते हैं। मुझे जो पसंद है मैं वो कर रही हूँ। तो जब भी करें आप तीन कोट कलर के करें, एक कलर जब सूख जाए तभी आपने इसके ऊपर दूसरा कोट करना है। देखिए पेंट हो चुका है। अब कोई भी टॉय के आपके पास व्हील पड़े हों छोटे-छोटे से, वो पीछे की साइड लगा देंगे। जो इसके साथ सरिया आता है, छोटा सा वायर आती है, उसी के साथ मैं लगा दूंगी। अगर आपके पास ये व्हील नहीं है तो आप Cold drink के ब्लैक कलर के ढक्कन भी पेंट करके लगा सकते हो। तो प्लांटर बनकर रेडी है, कोई भी पौधा आप इसमें लगा सकते हो। अगला प्लांटर बनाएंगे अयूर शैम्पू की बोतल से। तो देखिए वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैंने इसके ऊपर बेस कलर कर लिया है और मार्कर की हेल्प से इसके फीचर्स को ड्रा कर लिया है। अब हम इसके जो ऊपर हेड के ऊपर जो रिबन बंधा हुआ है उसमें ग्रीन कलर और रेड कलर कर लेंगे ताकि इसका जो रिबन है बहुत ही सुंदर सा दिखाई दे। तो फ्रेंड्स देखिए वीडियो लंबी हो रही है इसलिए मैं कुछ कुछ पार्ट आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। अयूर शैम्पू की बोतल को मैंने बीच में से कट कर लिया था। जो उसका ऊपर ढक्कन वाला हिस्सा था उसका मैंने तले से गोल गोल सर्कल कट करके तो उसमें होल में डालकर तो नीचे से ढक्कन बंद कर दिया है। ये प्लांटर आपका कभी भी हिलेगा नहीं, बहुत ही टिकाऊ मजबूत प्लांटर बनकर रेडी होगा। तो देखिए आईज बना लेंगे और माउथ बना लेंगे, जैसे जैसे फीचर्स हो रहते हैं। ये मैं मिक्की माउस बना रही हूँ। तो आप इसके ऊपर कोई भी अपनी पसंद का आईज नोज़ बना सकते हैं, कोई और भी किसी तरह का प्लांटर्स बना सकते हैं। तो ये वाइट कलर जो किया है इसकी जगह पर आप इसके ऊपर स्किन कलर भी कर सकते हैं। क्योंकि मेरे पास जो स्प्रे कलर पड़ा था मैंने वाइट इसलिए कर लिया। तो आप इसके ऊपर स्किन कलर येलो, वाइट और रेड कलर को मिक्स करके तो स्किन कलर बनाकर वो भी कर सकते। फीचर्स बनाने के बाद इसके कपड़े बनाएंगे। जो इसके कपड़े हैं उनके ऊपर मैं डॉट डॉट्स लगाकर डिजाइन बना दूंगी। आप छोटे-छोटे से फ्लावर्स भी बना सकते हो। मैं अपने हिसाब से इजी वे से बना रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, प्लांटर जो है बनकर रेडी हो गया है। इसकी थोड़े कपड़ों पर जो डॉट का निशान है वो बना दिया है, इसके कंधे बना दिए हैं। तो अब मैंने ले लिए हैं कैंपा के कैन. तो इनके ऊपर base colour white spray colour मैंने पहले ही कर लिया था। तो माउथ के ऊपर रेड कलर कर लिया है, मार्कर की हेल्प से आईज बना दी हैं और इनके पैर बना देंगे। थोड़ा कैमरा साइड पर हो गया है फ्रेंड्स। अगला प्लांटर जो मैं बनाऊंगी वो मैं बनाऊंगी पेंगुइन। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही खूबसूरत से ये कैन बन गए हैं। इनमें हम कोई भी छोटे छोटे से प्लांटर प्लांट लगा सकते हैं, मनी प्लांट लगा सकते हैं। तो आप भी इस तरह से अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो। तो अब बनाएंगे खूबसूरत सा पेंगुइन जो एरियल की बोतल का वेस्ट पड़ा था। देखिए फेंकने की ज़रूरत नहीं है। कुछ दिन पहले मैंने एरियल डिटर्जेंट की बोतल का प्लांटर आइडिया शेयर किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। बहुत ही इजी वे से मैंने बनाया है, ज़रूर देखें। तो देखिए इसमें जो कटिंग करने का पार्ट है एक्स्ट्रा लग रहा है उस पर मैंने ड्रा कर लिया है मार्कर की हेल्प से। तो फालतू सा जो प्लास्टिक लग रहा है, हिस्सा लग रहा है, उसको सीजर की हेल्प से कट कर देंगे। बहुत ही आसानी से ये कट हो जाता है। तो इसकी जो साइडों साइडों में मार्कर ब्लैक कलर की हेल्प से मैं पेंट कर दूंगी। इसके हेड के ऊपर पेंट कर देंगे। देखिए इस तरह से मार्कर से पहले हम ड्रा कर लेंगे। ड्रा करने के बाद फिर हम इसमें पेंट करेंगे। आप अपनी सहूलियत के अनुसार कोई और भी कलर का पेंगुइन बना सकते हैं। मैं जैसे ओरिजिनल पेंगुइन होता है ब्लैक और वाइट कलर का, उसी की तरह से बना रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर इसका जो चोंच बनाएंगे तो इस तरह से इसको ड्रा कर लेंगे। तो आप भी इस तरह से बहुत ही आसान है बनाना। तो देखिए ये इस तरह से हो गया है। अब देखिए इसका जो साइड का हिस्सा है इसके ऊपर भी ड्रा कर लेंगे लाइन। अब यहाँ पे मैंने कलर करना है ब्लैक, तो एक्रेलिक कलर मैंने लिया है। मैंने कौन कौन से कलर यूज किए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ डाल दूंगी क्या यूज किया है। तो इसकी आईज़ बना लेंगे। तो आईज़ बनाने के बाद देखिए डिटेलिंग कर दें इसमें आईज़ में।
तो आपको जो पसंद हो उसी तरह से कर सकते हैं। मुझे जो पसंद है मैं अपनी हिसाब से कर रही हूँ। तो देखिए, आप मार्कर की हेल्प से भी कर सकते हैं। मैंने, क्योंकि मैंने मार्कर के साथ साथ एक्रेलिक कलर भी यूज़ किया है। एक्रेलिक कलर से बहुत ही जल्दी पेंट हो जाता है। तो साइडों में जो मैंने ड्रा किया है उस पर ब्लैक कलर कर दूँगी। तो ऊपर की जो हेड है इसका, उसको कैप बनाएंगे, उस पर भी ब्लैक कलर कर देंगे। चोंच के ऊपर ऑरेंज कलर कर दिया है। रस्सी के साथ होल में से निकालकर इसको हैंग कर देंगे। Garden के लिए डेकोरेटिव पीस बनकर रेडी है। तो इस तरह से वीडियो आपको यूजफुल लगी हो, मेरे प्लांट कर आइडिया अच्छे लगे हों तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you for watching.